Welcome back everyone, welcome to civil services study practice set number ये टू फोर्टी एट है। UPPCS के लिए प्रैक्टिस सेट सीरीज़ चल रही है ये। इस टेस्ट सीरीज़ की Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर दो सौ अड़तालीस तक पहुँच सकते हो, जो भी नया टेस्ट आएगा वहाँ तक पहुँच सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम स्टैटिक जीके और ज़्यादा से ज़्यादा करंट अफेयर्स के प्रश्नों पर। देखिए कुछ कमेंट्स आ रहे हैं नीचे जो ये बोल रहे हैं कि केवल करंट अफेयर्स ही कराइए लास्ट के दिनों में। देखिए माना कि एक महीना बचा है, 150 प्रश्न आते हैं UPPCS में और 30 प्रश्न उसमें कम से कम करंट अफेयर्स के होंगे, लेकिन 30 प्रश्न हिस्ट्री के भी आएंगे, ठीक है। 22 से 25 प्रश्न या 28 प्रश्न ज्योग्राफी के ही आएंगे। तो केवल करंट अफेयर्स ही कराना है, केवल करंट अफेयर्स ही पढ़ना, तो बाकी जो सिलेक्शन आपको करंट अफेयर्स नहीं दिलाएगी, जो बाकी के 120 प्रश्न है वो दिलाएंगे। तो जितना ये इंपॉर्टेंट है उतना ये भी इम्पोर्टेंट है। ये कुछ इस तरह से हो गया कि के केवल मैं 30 प्रश्न केवल हिस्ट्री ही पढ़ूंगा लास्ट के एक महीने में, तो हिस्ट्री के तो केवल 30 प्रश्न ही आएंगे। उसी तरह से करंट के भी 30 प्रश्न आएंगे, 32 आ जाएंगे ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा, या 28 आ जाएंगे। तो सभी पढ़ना है, सारे सब्जेक्ट बराबर प्रैक्टिस करना है। थोड़ा सा ध्यान करंट अफेयर्स पर दे सकते हो, ऐसा नहीं है कि केवल करंट अफेयर्स ही रिवाइज करना है, ठीक है। चलिए, तो निम्नलिखित में से किसका उपयोग परमाणु रिएक्टर में या नाभिकीय रिएक्टरों में कंट्रोल रॉड यानी नियंत्रक छड़ें के रूप में किया जाता है? देखिए इसमें मॉडरेटर भी है, पूछ लेता है, इसमें शीतलक भी है यानी कूलेंट भी होता है, इसमें कंट्रोल रॉड भी होती है यानी नियंत्रक छड़ें या कंट्रोल स्टिक भी इनको बोलते हैं। तो यहाँ जो कैडमियम है वो परमाणु रिएक्टर में या नाभिकीय रिएक्टर में कंट्रोल रॉड या नियंत्रक छड़ों के रूप में उसका उपयोग किया जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड कूलेंट है परमाणु रिएक्टर में और खारा पानी मॉडरेटर है। ये नंबर इस पर कॉल या WhatsApp करके आप फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हो UPPCS की। तो परमाणु रिएक्टर में देख लेते हैं हम मॉडरेटर को यानी मंदक को, शीतलक को यानी कूलेंट, और देखेंगे नियंत्रक छड़ों को। तो स्टार्ट करते हैं मॉडरेटर से, मंदक से। तो यह तेज न्यूट्रॉन की गति को कम करता है, जिससे उन्हें परमाणु श्रृंखला प्रतिक्रिया को बनाए रखने में सक्षम थर्मल न्यूट्रॉन में बदल दिया जाता है। भारी जल हो गया, ग्रेफाइट हो गया, बेरिलियम ऑक्साइड का उपयोग मंदक के रूप में किया जाता है, यानी मॉडरेटर के रूप में, और ये अलग से पूछता भी एग्जाम में। शीतलक या कूलेंट की बात करें तो विखंडन के दौरान बड़ी मात्रा में ऊर्जा निकलती है, जिसके परिणाम स्वरूप प्लांट के तापमान में वृद्धि होती है। स्कूल में पढ़ा होगा आपने ये। देखिए संयंत्र के तापमान को कम करने के लिए रिएक्टर के माध्यम से वायु, जल या कार्बन डाइऑक्साइड जैसे शीतलक प्रवाहित किए जाते हैं। तो शीतलक या कूलेंट कौन हो गए? वायु हो गई, जल हो गया और कार्बन डाइऑक्साइड हो गई। अच्छा, कंट्रोल रॉड या फिर नियंत्रक छड़ें, या कंट्रोल स्टिक, ये धीमी गति से चलने वाले न्यूट्रॉन को अवशोषित करती हैं। जब इन छड़ों को रिएक्टर में धकेला जाता है तो विखंडन की दर धीमी हो जाती है और जब इन्हें रिएक्टर से हटा दिया जाता है तो विखंडन की दर बढ़ जाती है। इसके लिए कैडमियम या बोरोन की छड़ों का उपयोग किया जाता है। ठीक है, कैडमियम या बोरोन की छड़, तो ये पूछा जाता है एग्जाम्स में। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। नीचे दो कथन दिए हैं। पहला कथन है मीथेन गैस कोयले की परतों के नीचे पाई जाती है और दूसरा कथन है भारत कोयले के भंडारण के मामले में विश्व में पाँचवें स्थान पर है। यानी जो रिजर्व है भारत के पास कोयले का, उसमें विश्व में भारत पाँचवें स्थान पर है। कथन कथन एक और दो दोनों सही है, कथन एक और दो दोनों गलत है, कथन एक सही है लेकिन दो गलत है, एक गलत है दूसरा सही है। क्या है इसका आंसर? मीथेन गैस कोयले की परतों के नीचे पाई जाती है। ठीक है, ग्रीन हाउस गैस भी है एक सही है पहला स्टेटमेंट। और भारत कोयले के भंडारण के मामले में विश्व में पाँचवें स्थान पर ही है। तो करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, तो ए है इसका आंसर। तो देखिए मीथेन गैस कोयले की परतों के नीचे पाई जाती है, इसे ड्रिल किया जाता है तथा नीचे उपस्थित भूमिगत जल को हटाकर इसे प्राप्त किया जाता है, इसलिए इसे कोल बेड भी कहा जाता है। ठीक है, कोल बेड मीथेन भी कहा जाता है। कोल बेड मीथेन एक अपरंपरागत गैस का भंडार है। यह कोयले की चट्टानों में प्रत्यक्ष तौर पर मौजूद रहती है और भारत कोयले के भंडारण के मामले में विश्व में पाँचवें स्थान पर है तथा इस दृष्टिकोण से C M B, C M B यानी कोल बेड मीथेन स्वच्छ ऊर्जा का एक बेहतर विकल्प हो सकता है। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आइए। सरकार के द्वारा नियुक्त किरीट पारिख पैनल निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? बताइए। गैस मूल्य निर्धारण से, ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो सरकार ने गैस मूल्य निर्धारण पर किरीट पारिख पैनल नियुक्त किया है और इस पैनल ने उपभोक्ताओं के लिए उचित मूल्य सुनिश्चित करने और वर्ष 2023 तक 30 तक भारत की ऊर्जा में गैस की हिस्सेदारी 15% तक बढ़ाने की सिफारिशें की हैं। क्वेश्चन नंबर फोर पर अजय निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो कथन है यहाँ पर। पेट्रोलियम कोक तेल शोधन प्रक्रिया में प्राप्त होने वाला एक कार्बन युक्त उत्पाद है। कोयले की तुलना में इसका कैलोरी मान अधिक होता है, लेकिन यह सल्फर डाइऑक्साइड और अन्य प्रदूषकों के अधिक उत्सर्जन का कारण बनता है। कौन सा इसमें सही है? देखिए दोनों के दोनों करेक्ट हैं। ठीक है, पेट्रोलियम कोक तेल शोधन प्रक्रिया से प्राप्त होने वाला एक कार्बन युक्त उत्पाद है और कोयले की तुलना में जो इसका कैलोरी मान है वो अधिक है। ठीक है, लेकिन सल्फर डाइऑक्साइड और अन्य प्रदूषक ये फैलाता है।
तो पेट्रोलियम कोक तेल शोधन प्रक्रिया में प्राप्त होने वाला एक कार्बन युक्त उत्पाद है, तो करेक्ट हो गया पहला स्टेटमेंट। और कोयले की तुलना में इसका कैलोरी मान अधिक होता है, लेकिन यह सल्फर डाइऑक्साइड और अन्य प्रदूषकों के अधिक उत्सर्जन का कारण बनता है, तो दूसरा वाला भी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। राष्ट्रीय गंगा परिषद की अध्यक्षता कौन करता है? प्रधानमंत्री करते हैं, पहले भी चर्चा की है हमने। तो देखिए, राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत सूचीबद्ध है और राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन को लागू करने वाली जो राष्ट्रीय गंगा परिषद है उसकी अध्यक्षता कौन करते हैं? भारत के प्रधानमंत्री। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। स्वतंत्र भारत का पहला विधि आयोग कब स्थापित किया गया था? कब? 1955 में। तो स्वतंत्र भारत का पहला विधि आयोग यानी लॉ कमीशन 1955 में तीन वर्ष के कार्यकाल के लिए स्थापित किया गया था। और पहला ही पूछ ले तो, तो पहला विधि आयोग वर्ष 1834 में ब्रिटिश शासनकाल के दौरान 1833 के चार्टर अधिनियम के द्वारा स्थापित किया गया था 1834 में। इसकी अध्यक्षता की थी लॉर्ड मैकाले ने, याद रखिएगा। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर सेवन पर। निम्नलिखित में से कौन सा जो है वो सही सुमेलित है? भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड अधिनियम यानी सेबी अधिनियम उन्नीस सौ बानवे और प्रतिभूति संविदा अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन, कंपनी अधिनियम दो हज़ार तेरह। कंपनी अधिनियम अधिनियम भी करेक्ट है, सेबी एक्ट भी करेक्ट है, तो पहला और दूसरा ए और सी हो गए, यानी अगर दूसरा पता भी नहीं है तो करेक्ट हो जाएगा वो भी, तो डी है, सभी के सभी सुमेलित हैं, तो उपरोक्त सभी डी है इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। कावेरी नदी से रिलेटेड दो स्टेटमेंट है, यहाँ पर कौन सा इसमें इनकरेक्ट बताना है। कावेरी महाराष्ट्र में नासिक के पास त्र्यंबकेश्वर से निकलती है, महाराष्ट्र से थोड़ी कर्नाटक से निकलती है ना ये, ठीक है। इसकी कुछ सहायक नदियाँ अर्कवती, हेमवती, लक्ष्मण तीर्थ सही हैं, तीस्ता थोड़ी है फिर एलिमिनेट हो गया तीस्ता से। तीस्ता कावेरी की सहायक नदी नहीं है, तीस्ता तो ब्रह्मपुत्र की ट्रिब्यूटरी है ना, तो दोनों के दोनों इनकरेक्ट हो गए। तो इनकरेक्ट बताना यानी सही नहीं है बताना है यहाँ पर, तो दोनों के दोनों सही नहीं है, दोनों के दोनों इनकरेक्ट हैं, ठीक है। कंफ्यूजन करता है कभी, सही नहीं है तो इसको पढ़िए कि गलत पूछ रहा है या इनकरेक्ट पूछ रहा है सीधे, तो पहला दूसरा दोनों इनकरेक्ट है, सी है इसका आंसर। तो कावेरी नदी को तमिल में पोन्नी के नाम से जाना जाता है और यह दक्षिण भारत की एक पवित्र नदी है, दक्षिण भारत की गंगा भी कहा जाता है इसको। और इसका उद्गम दक्षिण पश्चिमी कर्नाटक राज्य में पश्चिमी घाट के ब्रह्मगिरी पहाड़ियों से होती निकलती है ये, और कर्नाटक तमिलनाडु राज्य की सीमा पर दक्षिण पूर्व दिशा में बहते हुए नदी पूर्वी घाट पर एक बड़े झरनों की एक श्रृंखला के माध्यम से नीचे उतरती है और पुदुचेरी केंद्र शासित प्रदेश पुदुचेरी में बंगाल की खाड़ी में जो है गिरती है। तो पहला वाला स्टेटमेंट गलत है, दूसरा भी गलत है क्योंकि इसकी कुछ सहायक नदियाँ महत्वपूर्ण अर्कवती, हेमवती, लक्ष्मण तीर्थ, सिमसा और काबिनी, लेकिन तीस्ता इसकी सहायक नदी नहीं है, क्योंकि तीस्ता तो ब्रह्मपुत्र की ट्रिब्यूटरी है, हरंगी भी इसकी नदी है कावेरी की। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। ब्रीडर रिएक्टरों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। थर्मल फास्ट ब्रीडर रिएक्टर में ईंधन के रूप में थोरियम का उपयोग किया जाता है और न्यूट्रॉन की गति के आधार पर ब्रीडर की दो श्रेणियां हैं। ठीक है, बिल्कुल ये करेक्ट है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट सी है इसका आंसर। तो ब्रीडर रिएक्टर, ब्रीडर रिएक्टर एक प्रकार के परमाणु रिएक्टर होते हैं जो उपभोग की तुलना में अधिक विखंडनीय सामग्री का उत्पादन करते हैं। ये विद्युत उत्पादन के लिए परमाणु ईंधन की आपूर्ति का विस्तार करने हेतु डिज़ाइन किए जाते हैं और न्यूट्रॉन की गति के आधार पर ब्रीडर की दो श्रेणियाँ, कितनी? दो, फास्ट ब्रीडर रिएक्टर और thermal breeder reactor. Fast breeder reactor ईंधन के रूप में यूरेनियम 238 का उपयोग करते हैं, जबकि थर्मल ब्रीडर रिएक्टर ईंधन के रूप में, हाँ सॉरी, यूरेनियम 238 का उपयोग करते हैं और थर्मल ब्रीडर थोरियम 232 का उपयोग करते हैं। तो पहला वाला करेक्ट है। ठीक है, फास्ट ब्रीडर थोरियम और थर्मल से फास्ट ब्रीडर यूरेनियम और थर्मल से याद रखिएगा, थर्मल से थोरियम, इस तरह से याद हो जाएगा। उसमें भी थोरियम 232 और यूरेनियम 238। चलिए क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। यहाँ दो कथन है, कौन सा इसमें सही होगा? देखिए, भारत का लक्ष्य 2020 तक टीबी को खत्म करना है और एसडीजी, जो एसडीजी 2025 के लक्ष्य से पाँच वर्ष आगे है। बीस पच्चीस पाँच वर्ष आगे तो है, लेकिन भारत को तो 2025 तक करना है ना, कई बार बताया। और एसडीजी 2023 है, तीस है, तो गलत हो गया पहला स्टेटमेंट। बाकी दूसरा वाला स्टेटमेंट है, पैथो डिटेक्ट किट भारत की पहली स्वदेशी टीबी डिटेक्शन किट है। सिंगल टेस्ट से जो है तपेदिक का पता लगाया जा सकता है इसमें। ये करेक्ट है दूसरा वाला स्टेटमेंट। तो विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने तपेदिक यानी टीबी ट्यूबरकुलोसिस, माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नामक बैक्टीरिया से होता है ये, इसके लिए राष्ट्रीय सामरिक योजना का समर्थन करने हेतु नया मार्गदर्शन जारी किया है। और एस डी जी दो हज़ार तीस है, वहाँ पच्चीस लिखा था जो गलत है। लक्ष्य से पहले पाँच वर्ष पहले 2025 तक टीबी को ख़त्म करने के लिए भारत ने सामरिक राष्ट्रीय सामरिक योजना 2017 से दो हज़ार पच्चीस और प्रारंभ की। तो पहला वाला स्टेटमेंट हो गया गलत और दूसरा वाला सही है, क्योंकि पुणे स्थित जो माई लैब है उसके द्वारा पैथो डिटेक्ट किट भारत का पहला स्वदेशी टीबी डिटेक्शन किट किट है जो सिंगल टेस्ट तपेदिक और एम डी आर टीबी का पता लगा सकता है।
क्वेश्चन नंबर इलेवन पर अजी S S L V S S L V यानी small satellite launch vehicle vehicle यानी टैक्सी एक तरह से, जैसे आप एग्ज़ाम हॉल में जाते हैं टैक्सी लेकर, ऑटो लेकर या खुद के किसी वाहन से, तो वैसी टैक्सी है ये सैटेलाइट को ऊपर छोड़ने वाली। इसके संबंध में दो स्टेटमेंट है यहाँ पर। एस एस एल वी का उद्देश्य छोटे उपग्रह को पृथ्वी की भूस्थिर कक्षा में लॉन्च करना है और न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड का लक्ष्य प्रौद्योगिकी हस्तांतरण के माध्यम से भारत में निजी क्षेत्र के साथ साझेदारी में एस एस एल वी का बड़े पैमाने पर उत्पादन करना है। देखिए एस एस एल वी है, स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है, तो पृथ्वी की भूस्थिर कक्षा तक कैसे जाएगा ये? ये तो पृथ्वी की निम्न कक्षा तक जाएगा, केवल लो अर्थ ऑर्बिट तक ही पहुंच पाएगा। इसके लिए तो पी एस एल वी चाहिए ना, एस एस एल वी से नहीं होगा। गलत है पहला स्टेटमेंट, दूसरा वाला सही है। तो स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल का उद्देश्य छोटे उपग्रह को पृथ्वी की निम्न कक्षा में, ना कि भूस्थिर कक्षा में, लो अर्थ ऑर्बिट तक ही इसकी क्षमता है। ठीक है, तो पहला वाला गलत हो गया। हाल के वर्षों में विकासशील देशों कोमा विश्वविद्यालयों के छोटे उपग्रह और निजी निगमों की आवश्यकताओं को पूरा करने हेतु स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल काफ़ी महत्वपूर्ण हो गया। तो पहला वाला स्टेटमेंट सही नहीं है भाई। देखिए, नवनिर्मित इसरो की वाणिज्यिक शाखा न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के जनादेशों में से एक है। क्या प्रौद्योगिकी हस्तांतरण के माध्यम से भारत में निजी क्षेत्र के साथ साझेदारी में एस एस एल वी और अधिक शक्तिशाली पी एस एल वी का बड़े पैमाने पर उत्पादन और निर्माण करना। तो दूसरा वाला सही है। क्वेश्चन नंबर बारह पर अजय निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। पहला कथन है कि डार्क मैटर की खोज सबसे पहले उन्नीस सौ अड़तीस में अल्बर्ट आइंस्टाइन ने की थी और डार्क मैटर का गुरुत्वाकर्षण बल हमारी आकाश गंगा में तारों को दूर जाने से रोकता है या बांधे रखता है। कौन सा करेक्ट है इसमें? डार्क मैटर की खोज सबसे पहले अल्बर्ट आइंस्टाइन नहीं, स्टीफन हॉकिंस। बाकी डार्क मैटर का गुरुत्वाकर्षण हमारा, हमारी गुरुत्वाकर्षण बल जो है ग्रेविटेशनल फोर्स हमारी आकाश गंगा में तारों को दूर जाने से रोकता है। दूसरा वाला करेक्ट है। तो डार्क मैटर का हालांकि कभी पता नहीं चला, लेकिन माना जाता है कि यह पूरे ब्रह्मांड में फैला हुआ है और यह माना जाता है कि पुराने ब्लैक होल जो ब्रह्मांड के प्रारंभिक युग में बने थे डार्क मैटर का स्रोत हैं और यह प्रोफेसर स्टीफन हॉकिंस द्वारा कहा गया, ना कि अल्बर्ट आइंस्टाइन के द्वारा। तो पहला वाला इनकरेक्ट है। देखिए, ऐसा माना जाता है कि डार्क एनर्जी के साथ मिलकर यह ब्रह्मांड के पचानवे प्रतिशत से अधिक भाग का निर्माण करता है डार्क मैटर, और इसका गुरुत्वाकर्षण बल हमारी आकाशगंगा में तारों को दूर जाने से रोकता है। तो दूसरा वाला करेक्ट है।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसे केपलर मिशन का उत्तराधिकारी माना जाता है और यह अपनी खोजों का विस्तार और पूरक करेगा। यह नासा, यूरोपीय स्पेस एजेंसी, कैनेडियाई अंतरिक्ष एजेंसी के बीच अंतर्राष्ट्रीय सहयोग का परिणाम है। कौन सा वाला इसमें करेक्ट है? दूसरी वाली लाइन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। James Webb space telescope Kepler mission नहीं, हबल टेलीस्कोप का उत्तराधिकारी है ना, कल ही तो पढ़ाया था टेस्ट में। बाकी नासा, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी, कैनेडियाई अंतरिक्ष एजेंसी, दूसरा वाला सही है, पहला वाला इनकरेक्ट हो गया। तो James Webb space telescope National Aeronautics and Space Administration का सबसे सबसे शक्तिशाली इंफ्रारेड टेलीस्कोप है नासा का। लेकिन यूरोपीय स्पेस एजेंसी भी है, उसमें कैनेडियाई भी है, इसरो नहीं है अगर स्टेटमेंट बना के पूछ लो तो। और इसे हबल टेलीस्कोप का उत्तराधिकारी माना जाता है, ना कि केपलर का। और यह अपनी खोजों का विस्तार करेगा, ठीक है। यह नासा, यूरोपीय स्पेस एजेंसी और कैनेडियाई स्पेस एजेंसी के बीच एक अंतर्राष्ट्रीय मिशन है। और जेम्स वेब नवीन और अप्रत्याशित खोजों को उजागर करेगा तथा मानव की ब्रह्मांड की उत्पत्ति तथा उसमें मानव के स्थान को समझने में मदद करेगा। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर। आदित्य एल वन मिशन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह सूर्य का अध्ययन करने वाला भारत का पहला वैज्ञानिक अभियान है और इसे ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान विन्यास से लॉन्च किया गया था। कौन सा इसमें सही है? सारे के सारे इंपॉर्टेंट है प्रश्न, यूपीएससी के फेवरेट हैं, इसी तरह से सवाल करती है। बिल्कुल ये करेक्ट है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट सी है इसका आंसर। तो आदित्य एल वन मिशन जो है सूर्य का अध्ययन करने वाला भारत का पहला वैज्ञानिक अभियान है, तो पहला वाला करेक्ट हो गया। और एस्ट्रोसैट के बाद आदित्य एल वन इसरो का दूसरा अंतरिक्ष आधारित खगोल विज्ञान मिशन है, जिसे 2015 में शुरू किया गया था। और इसरो ने आदित्य एल वन को 400 किलो वर्ग के उपग्रह के रूप में वर्गीकृत किया है, जिसे ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान यानी P S L V XL विन्यास से लॉन्च किया गया था। तो दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। पेंगोलिन विश्व स्तर पर सबसे अधिक तस्करी के लिए जाने जाने वाले जंगली स्तनधारियों में से हैं, जिनका ज़्यादातर डैश में व्यापार होता है। ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, यूरोप या एशिया। इंडियन पेंगोलिन, चीनी पेंगोलिन अभी कराया था कुछ दिन पहले टेस्ट में, तो एशिया इसका है आंसर सी। तो पेंगोलिन जो है वो रात्रिचर स्तनधारी हैं, जो बिलों को खोदते हैं, चींटी और दीमक को खाते हैं और पारिस्थितिक तंत्र प्रबंधन में ज़्यादातर मिट्टी को वायु एवं नमी युक्त करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। पेंगोलिन की सभी जो प्रजातियां हैं वो वन्य जीवों एवं वनस्पतियों के लुप्त प्राय प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर अभी समय यानी साइट्स के परिशिष्ट वन यानी अपेंडिक्स वन में सूचीबद्ध हैं। और पेंगोलिन विश्व स्तर पर सबसे अधिक तस्करी किए जाने वाले जंगली स्तनधारियों में से है। ज़्यादातर एशिया में इनका व्यापार होता है। और पेंगोलिन प्राथमिक और द्वितीयक उष्णकटिबंधीय वनों सहित आवासों की एक विस्तृत श्रृंखला के अनुकूल हैं।
चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह पर आ जाइए। एरो इंडिया 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। एरो इंडिया 2023 की theme the runway to a billion opportunities है और एरो इंडिया 2023 में केवल भारतीय विमानों पर स्थिर प्रदर्शन और लड़ाकू विमानों और हेलीकॉप्टरों का उड़ान प्रदर्शन दिखाया गया। कौन सा इसमें सही है? ये केवल किंतु परंतु वाले जो स्टेटमेंट होते हैं ना, वो गलत ही होते हैं। यूपीएससी सिविल सेवा में भी गलत होते हैं और स्टेट पीसीएस में भी गलत हो ही जाते हैं नब्बे परसेंट। तो गलत ही है दूसरा स्टेटमेंट, केवल पहला वाला ही यहाँ पर करेक्ट है, ए है इसका आंसर। तो एरो इंडिया 2023 का आयोजन तेरह से सत्रह फरवरी 2023 तक येलहंका बेंगलुरु यानी कर्नाटक के वायुसेना स्टेशन में किया गया। रक्षा मंत्रालय के अनुसार यह अब तक का सबसे बड़ा आयोजन था और इसमें अट्ठानवे देशों की भागीदारी देखी गई। और इस वर्ष की थीम क्या थी? The runway to a billion opportunities तथा उद्देश्य एरोस्पेस और रक्षा क्षमताओं में भारत की वृद्धि को प्रदर्शित करना। तो पहला वाला करेक्ट है, दूसरा वाला गलत है क्योंकि एरो इंडिया अंतर्राष्ट्रीय एरोस्पेस और रक्षा कंपनियों के लिए अपने उत्पादों और सेवाओं का प्रदर्शन करने का एक मंच है और इस आयोजन में आमतौर पर कई देशों की भागीदारी देखी गई। स्थिर और उड़ान डिस्प्ले में आमतौर पर भारतीय और विदेशी विमानों का मिश्रण शामिल होता है। तो गलत है दूसरा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए, एक और इम्पोर्टेंट प्रश्न है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही होगा? डॉल्फिन द्वारा इकोलोकेशन का उपयोग उच्च आवृत्ति अनुप्रस्थ तरंगों का उत्सर्जन करके वस्तुओं का पता लगाने के लिए किया जाता है और अंतःशोर जल उत्सर्जन यानी under water noise emission dolphin में स्थायी श्रवण शक्ति या स्थायी श्रवण हानि का कारण बन सकता है। कौन सा इसमें करेक्ट है? डॉल्फिन या सुसु भी उसको बोलते हैं, वो सुसु की आवाज़ करके चलती है पानी में। और डॉल्फिन फेवरेट रही है पिछले आठ से दस वर्षों में यूपीएससी सिविल सेवा की भी और स्टेट पीसीएस की भी। देखिए डॉल्फिन सू सुसु की आवाज़ करके चलती है और जो ध्वनि वो निकालती है तो ध्वनि तरंगे तो अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं, अनुप्रस्थ तो होती नहीं। ठीक है, डॉल्फिन द्वारा इकोलोकेशन का उपयोग उच्च आवृत्ति वाली जो वो तरंगे निकालती है उससे क्या करती है, वस्तुओं का पता लगाती है वो। लेकिन ध्वनि तरंगे तो अनुदैर्ध्य तरंगे होती है ना, अनुप्रस्थ होती हैं, तो गलत है पहला स्टेटमेंट। इतनी छोटी छोटी चीज़ों से स्टेटमेंट कटेगा एग्जाम में। बाकी under water noise emission dolphin में स्थायी श्रवण शक्ति का कारण बन सकता है, कुछ हद तक सही है ये, लेकिन कटेगा ये भी क्योंकि स्थायी या अस्थायी, ठीक है, स्थायी या अस्थायी श्रवण हानि का कारण बन सकता है।
तो दोनों के दोनों गलत हो गए यहाँ पर। सही पूछा, सही कोई है नहीं, डी है इसका आंसर। स्थायी मतलब हमेशा के लिए हो गए वो, हो गई, ठीक है, और अस्थायी यानी कुछ समय के लिए। तो इकोलोकेशन एक जैविक प्रक्रिया है जिसका उपयोग डॉल्फिन भी करती है, व्हेल भी करती है, चमगादड़ भी करते हैं। कुछ जानवर क्या करते हैं, ध्वनि तरंगों का उपयोग करके अपने परिवेश का पता लगाते हैं, ठीक है, और नेविगेट करने हेतु उपयोग नेविगेट करते हैं, जो एक अनुदैर्ध्य तरंग है, ठीक है, क्योंकि ध्वनि तरंगे अनुदैर्ध्य तरंगे ना कि अनुप्रस्थ। तो पहला वाला स्टेटमेंट इसलिए गलत हो जाएगा। बाकी अंत जल शोर उत्सर्जन यानी under water noise emission bottle nose dolphin के लिए और मेनेटीज के लिए, पायलट व्हेल के लिए, सील के लिए, स्पर्म व्हेल के लिए, इन जैसे स्तनधारियों के जीवन हेतु खतरा पैदा कर रहा है। और ये कौन निकालता है? समुद्री जहाज, ठीक है। अंतर्जल अंतर्जल शोर उत्सर्जन डॉल्फिन में अस्थायी या स्थायी श्रवण हानि का कारण बन सकता है, जो नेविगेट करने और आहार प्राप्ति की उनकी क्षमता को प्रभावित कर सकता है। तो दूसरा वाला गलत है क्योंकि स्थायी या अस्थायी दोनों है। अच्छा, खबरों में क्या है, क्यों है? ये बीस फरवरी की न्यूज़ है, अभी तेईस की। देखिए, एक समाचार अध्ययन के अनुसार भारतीय जल में जहाज़ों द्वारा पानी के नीचे के शोर के स्तर को मापना, भारतीय जल में जहाज़ों से बढ़ते पानी के शोर उत्सर्जन समुद्री पारिस्थितिक तंत्र के लिए खतरा पैदा कर रहे हैं। और गोवा तटरेखा से लगभग तीस समुद्री मील की दूरी पर एक हाइड्रोफोन स्वायत्त प्रणाली तैनात करके परिवेशी शोर स्तरों का मापन किया गया था, ठीक है, जो कि जलीय जीवों के लिए खतरा है चीज़। यूपीएससी सवाल कर सकती है इस पर। क्वेश्चन नंबर एटीन पर आ जाइए। भारतीय पशुधन क्षेत्र के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। पिछले छः वर्षों में भारत में पशुधन क्षेत्र में लगभग सात दशमलव पाँच प्रतिशत की वृद्धि हुई है। वृद्धि हुई है, कमी हुई है? हाल ही में आईसीएआर ने महाराष्ट्र की कथानी मवेशियों को पशुधन प्रजातियों की एक नई नस्ल के रूप में पंजीकृत किया है। देखिए, आईसीएआर ने दस नई प्रजातियाँ जो हैं शामिल की हैं मवेशियों की, उसमें कथानी मवेशी भी है महाराष्ट्र की, तो करेक्ट है दूसरा वाला स्टेटमेंट। वो पहला वाला भी करेक्ट है, पिछले छः वर्षों में भारत में पशुधन की सात दशमलव पाँच प्रतिशत की वृद्धि ही हुई है, कमी नहीं। तो पशुधन क्षेत्र की बात करेंगे, लंबी एक्सप्लेनेशन है तो देख लेंगे इंपॉर्टेंट। देखिए, पशुधन ऐतिहासिक रूप से भारत में कृषि का एक अभिन्न अंग रहा है और आज भी प्रासंगिक है, जो आज भी प्रासंगिक है क्योंकि समाज का एक बड़ा वर्ग इससे सक्रिय रूप से जुड़ा है और इस पर निर्भर है। भारत पशुधन जैव विविधता में समृद्ध है और इसने विभिन्न जलवायु परिस्थितियों के अनुकूल कई विशिष्ट नस्लों को विकसित किया है।
बाकी मेंस के लिए ये इंपॉर्टेंट होते हैं, इस तरह के जो बुलेट पॉइंट्स होते हैं, मतलब आंकड़े जो होते हैं ये। अब आते हैं इस एक्सप्लेनेशन में हम नीचे यहाँ जो इम्पोर्टेंट है प्रीलिम्स के लिए। देखिए, हाल ही में आईसीआर ने पशुधन प्रजातियों की दई दस नई नस्लों को पंजीकृत किया। कितनी? दस नई नस्लों को। और इससे जनवरी 2023 तक देसी नस्लों की कुल संख्या कितनी हो गई है? 212 हो गई है, याद रखना ये आंकड़ा। और स्वदेशी पशुधन प्रजातियों की दस नस्लें वो कौन कौन सी हैं? महाराष्ट्र की कथानी मवेशी, राजस्थान की संचोरी मवेशी और मासीला मवेशी मेघालय की, और पूर्णा थाड़ी है महाराष्ट्र की, सोजत बकरी राजस्थान की, करौली बकरी राजस्थान की, गुर्जरी बकरी राजस्थान की। एग्जाम में ऐसे ही प्रश्न पूछ लेते हैं कि सोजत, करौली और गुर्जरी ये निम्नलिखित में से किसकी नस्लें हैं? तो गाय की हैं, भैंस की हैं, बकरियां हैं, क्या हैं ये? ठीक है, बांदा सुअर झारखंड का, मणिपुरी कला काला सुअर मणिपुर का, और बाघ चंबल सुअर मेघालय का। तो ये दस प्रजातियां मवेशियों की जो नई शामिल की गई हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर आ जाइए। उन्नीस सौ तिहत्तर का मारपोल कन्वेंशन किससे संबंधित है? भारी धातुओं के द्वारा पारिस्थितिक तंत्र के जल के प्रदूषण, जल का प्रदूषण, इससे नहीं है। देश की अंतर्राष्ट्रीय तटीय सीमाओं पर घुसपैठ को रोकना, ये भी नहीं है। ओजोन प्रदूषण से मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है वो। जहाज़ों द्वारा समुद्री पर्यावरण के प्रदूषण से, सी है इसका आंसर। तो उन्नीस सौ तिहत्तर का मारपोल कन्वेंशन यह परिचालन या आकस्मिक कारणों से जहाज़ों द्वारा समुद्री पर्यावरण के प्रदूषण को कवर करता है, और यह तेल, हानिकारक तरल पदार्थ, पैकेज्ड रूप में हानिकारक पदार्थ, सीवेज और जहाज़ों से कचरा आदि के कारण होने वाले समुद्री पर्यावरण, समुद्री प्रदूषण के विभिन्न रूपों को सूचीबद्ध करता है। और एक ये भी है लंदन कन्वेंशन उन्नीस सौ बहत्तर का, जो इससे एक साल पहले आया था, वो भी इसी से संबंधित है। इसका उद्देश्य समुद्री प्रदूषण के सभी स्रोतों के प्रभावी नियंत्रण को बढ़ावा देना तथा कचरे एवं अन्य पदार्थों को डंप करके समुद्र के प्रदूषण को रोकने के लिए सभी व्यवहारिक कदम उठाना है। मारपोल और लंदन कन्वेंशन, इनको याद रखिएगा। बीसवां प्रश्न, अंतिम प्रश्न है, बोनस प्रश्न होते हैं इस तरह के एग्जाम हॉल में अगर दिख गए तो। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ था? उन्नीस सौ बहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी टू। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, वन अधिनियम उन्नीस सौ अस्सी और प्रोजेक्ट टाइगर है, सॉरी प्रोजेक्ट एलिफेंट है उन्नीस सौ बयानवे, प्रोजेक्ट टाइगर है नाइनटीन सेवेंटी थ्री।
तो देखिए, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर का है, वन संरक्षण अधिनियम 1980, हाथी परियोजना या प्रोजेक्ट एलिफेंट उन्नीस सौ बयानवे, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, प्रोजेक्ट टाइगर अधिनियम उन्नीस सौ तिहत्तर। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है और सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले अधिनियम कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इन्वायरमेंटल इकोलॉजी से संबंधित प्रश्न जिसमें पूछे जाते हैं उनमें सवाल ज़रूर पूछे जाते हैं। पूछने का तरीका मैच करवा लेगा या थोड़ा और टफ करेगा तो कालानुक्रम पूछ लेगा, ठीक है। कालानुक्रम में क्या रखता है, वन्य जीव वन संरक्षण अधिनियम रखेगा, पर्या वन्य जीव संरक्षण और पर्यावरण, इन तीनों को रखता है अधिकतर कालानुक्रम में। तो सबसे पहले वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर, उसके बाद वन संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ अस्सी, उसके बाद पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ अस्सी। यानी सबसे पहले वन्य जीवों की रक्षा करनी है, उसके बाद वन की रक्षा करनी है, फिर पर्यावरण की रक्षा करनी है। इस तरह से याद कर सकते हो आप बढ़ता क्रम। तो ये बीस प्रश्न महत्वपूर्ण प्रश्न, ठीक है। इनका लेवल थोड़ा यू स्टेट पीसीएस से ऊपर है, यूपीएससी लेवल हो गया है थोड़ा, यूपीएससी के फेवरेट हो गए। प्रैक्टिस कर लीजिएगा अच्छे से। इन सभी टेस्ट का आप पीडीएफ सीरीज़ भी प्राप्त कर सकते हो जो मिलेगी आपको पेड टेलीग्राम ग्रुप में ही, ठीक है। ये नंबर है, इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप ज्वाइन कर सकते हैं, nine five six zero double one two five eight three.